एक तरफ सरकार जहां बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की नारे लगवा रही है बेटियों को आगे बढ़ाने के लिए प्रोथसाहित कर रही है वहीं दूसरी ओर दहेज को लेकर बेटियों की लगातार हत्याओं का मामला सामने आ रहा है आये दिन दहेज को लेकर बेटियों के मानने की खबर सामने आ रही है ऐसा ही एक मामला राची के रिम्स अस्पताल में आया है जहां समाच सेवी नंद की सोर सिंग चंदेल की बड़ी बहन की ससुराल में मौत हो गई है बोड़ी को अभी रिम्स में पोश्माटम के लिए भेज दिया गया था घर वालों की माने तो लड़की को दहेज की मांग करते हुए हमेशा परतारिट किया जाता था मार की वज़ा से कई बार लड़की अपने माएके आ जाती थी इसकी सिकाय थाने में भी कई बार की गई है मगर कोई सुनवाई नहीं हुई है बाद में सामाजिक दबाओ के कारण लड़की फिर से अपने ससुराल चली जाती थी मगर इस बार जब गई तो जिन्दा वापस नहीं आई वह हमेझा मार्पिट करते हैं हमारी और एक सप्ता पहले हमारे घर पनरा दिन से रिगुलर थी कि वह परके lange के साथ जाथ सिलाई भाँ लोग में लिए गर में हमको जबसीशिएंन हम चली गई तो भलो गला किणत घकार ख़्संति आ अब यहां पर तो उसके बाद आज सुछना आई वहां से कि तुम्हारी बाहन का तव्यत बहुत खराब है जल्दी आजा देखने के लिए तो हम लोग को पता चला मैं तो सिधे जगनात्पूर ठाला पहुंचा वहां पर सिधे बाड़ी आई